बिस्मिल्लाहिर्रह्मान रहीम, मेरा नाम हुमपेथक डाक्टर गुलाम शाबीरोसैन, आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूं, वो है, करोना वाइरस कैसे फैलता है, दोस्तों इससे पहले कि मैं आपको इसके बारे में बताऊं, आप मेरे इस चैनल को सब्सक् सब्सक्राइब किजी हुमपेथक कालुई चैनल को, और बेल आइकोन को दबाईए लेटिस्ट हुमपेथक के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, चले मैं आपको बढ़ता हूं कि करोना वाइरस कैसे एक आदमी से दूसरे आदमी में मुंतकिल होता है, दोस्तों करोना दूसरे इनसान के जिसम में चला जाता है, तो वो भी इसका शिकार हो जाता है, यह वाइरस एक इनसान से दूसरे इनसान को मुंतकिल होता है, तो वो या तो खांसी की वज़ा से होगा, या छीनक आने की वज़ा से होगा, या वो वाइरस जदा मरीश को टच करने से होगा, लेकर ये वाइरिस जिसमें मुंतकिल होने के लिए जो रस्ता इफ्टियार करता है, वो मूँ का रस्ता है या उसके नाक का रस्ता है, इसी तरह आँंकों के जिरिये हो जाता है या वो infection कानूं के रस्ते से हो सकती है। दोस्तो इसी लिए जो हमें हदायत मिलती है कि आप मास्क और गलब्स का इस्तमाल करें ताके ये वाइरिस एक इनसान से दूसरे इनसान को मुंतकिलना हो। दोस्तो इसका पीरिट चौदां दिन तक होता है अगर कोई भी वाइरिस किसी के अंदर माजूद है और 14 दिन तक उसको कोई घोस्ट नहीं मिलता तो वो वाइरिस खतम हो जाता है यनि इस वाइरिस के फैलने के जो रास्ते है उसमें जिसम के हिस्सा यानि मून कान नाख और जिसके जरीए जिसम के एक जिसम से दूसरे जिसम में मुंत्किल हो जाता है दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों से वर्ट सब्सक्राइब और फेस्बूक पे शेयर जरूर कीजिए वसलाम